मित्रों, इंसान ने अपने फायदे के लिए कई आविष्कार ऐसे किए हैं जो काफ़ी तबाही मचाने वाले हैं। उनमें से कुछ का पहले इस्तेमाल हुआ और लाखों लोगों की जान गई। कोई केमिकल इतना खतरनाक है कि उसकी एक बूंद भी इंसान को तड़पने तक की मोहलत नहीं देती और पीड़ित इंसान की मौत हो जाती है। चलिए आज की वीडियो में हम दुनिया के ऐसे ही 10 खतरनाक आविष्कारों के बारे में जानते हैं, तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। नंबर 1, एटॉमिक बम। मित्रों, परमाणु बम की तबाही तो किसी से छिपी नहीं है। ये अब तक के आविष्कारों में से सबसे घातक बम है। हिरोशिमा और नागासाकी में गिराए गए लिटिल बॉय और फैटमैन एटॉमिक बमों ने दिखाया था कि दुनिया में इससे कितनी तबाही मच सकती है। नंबर 2, टीएनटी। मित्रों, मौजूदा समय में आमतौर पर टीएनटी को विस्फोटकों में इस्तेमाल किया जाता है। जर्मनी की एक केमिस्ट जोसेफ विलब्रैंड ने इसे पीली डाई के तौर पर अठारह में विकसित किया था। वो नुकसान रहित डाई थी, लेकिन उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था कि उन्होंने एक ऐसा हथियार खोजा है जो दुनिया में तबाही ला सकता है। 1902 में पता चला कि टीएनटी को विनाशकारी विस्फोटक के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। पहले और दूसरे विश्व युद्धों के दौरान दोनों पक्षों ने अपने दुश्मनों के खिलाफ इसका खूब इस्तेमाल किया था। Number 3, freon CFC। मित्रों, जनरल मोटर्स में 1930 में काम करते हुए वैज्ञानिक थॉमस मिडगले ने सीएफसी फ्रियॉन की खोज की थी। उनकी नज़र में यह सुरक्षित रेफ्रिजरेंट था। उस समय अमोनिया का इस मकसद के लिए इस्तेमाल होता था, लेकिन वो काफ़ी जहरीला था। भले ही सीएफसी इंसान के लिए सुरक्षित है, लेकिन ये ओजोन की सतह के लिए बहुत खतरनाक है। ओजोन की सतह को नुकसान पहुंचने से धरती पर रहने वाले प्राणियों का अस्तित्व खतरे में आ जाएगा। नंबर 4, डीडीटी। मित्रों, डीडीटी पहला केमिकल्स था जिसका इस्तेमाल बड़े पैमाने पर कीटनाशक के लिए किया गया। दरअसल अमेरिकी सेना को 20वीं सदी में कीड़े से पैदा होने वाली बीमारी काफी नुकसान पहुंचा रही थी। करीब 25 लाख सैनिक और आम लोगों की इस तरह की बीमारी से मौत हो गई थी। सेना को ऐसे कीटनाशक की जरूरत थी जिसे कपड़े और कंबल आदि में लगाया जा सके। इसी कोशिश के तहत डीडीटी का आविष्कार हुआ, लेकिन ये छोटे जानवरों, पक्षियों और इंसानों के लिए काफी खतरनाक है। इंसान में इससे दिल और फेफड़ों की बीमारियां हो सकती हैं। आम आदमी के शरीर में मांस, मछली और डेयरी उत्पादों समेत खानों की चीज़ों के माध्यम से डीडीटी प्रवेश करता है। नंबर 5, land mines. मित्रों, चीन में 1277 में इसके पहली बार इस्तेमाल का रिकॉर्ड मिलता है। ये असल में बम होते हैं जिनको किसी खास इलाके में जमीन के नीचे गाड़ दिया जाता है। ऐसा खास तौर पर उन इलाकों में किया जाता है जहां से दुश्मन के गुजरने का शक होता है। यह इस तरह का बम होता है कि जब इसके ऊपर कोई चलता है या दबाव पड़ता है तो यह खुद फट जाता है। एक अनुमान के मुताबिक अब भी हर साल कम से कम 4300 लोगों की लैंड माइन से मौत हो जाती है। नंबर 6, क्लोरीन। मित्रों, पहले विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी ने अप्रैल 1915 में बाईप्रेस के दूसरे युद्ध में इसका इस्तेमाल किया था।
सैकड़ों फ्रांसीसी सैनिकों की इससे मौत हो गई थी। क्लोरीन गैस का शरीर पर कई तरह से प्रभाव पड़ता है। इससे आंखों में जलन महसूस होती है, आंखें लाल होकर सूज जाती हैं और आंसू निकलने लगता है। इससे फेफड़ा भी खराब हो सकता है। नंबर सेवन, sarin gas. मित्रों, sarin gas एक नर्व एजेंट है। इसकी एक बूंद भी एक मिनट के अंदर इंसान को मौत की नींद सुलाने के लिए काफ़ी है। ये कमरे के तापमान पर रंगहीन और गंधहीन गैस होती है। गर्म करने पर यह तेजी से भाप बनकर उड़ती है। इसको छोड़ते ही ये तुरंत पूरे वातावरण में फैल जाती है। इसका आविष्कार जर्मनी के डॉक्टर श्रेडर ने किया था। उन्होंने तो इसे कीटनाशक के तौर पर आविष्कार किया था, लेकिन बाद में इसे रासायनिक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया गया। कई देशों की सेनाओं द्वारा दुश्मन के इलाके में तबाही फैलाने के लिए इसका इस्तेमाल किया गया है। Number eight, agent orange. मित्रों, 1943 में पौधे के जीव विज्ञानी आर्थर गैल्स्टन ने एक केमिकल तैयार किया था। वो केमिकल सोयाबीन की वृद्धि को तेज कर देता था। उन्होंने ट्राइओडोबेंजोइक एसिड का पौधों के ग्रोथ हार्मोन के तौर पर इस्तेमाल किया। इसे एजेंट ऑरेंज के नाम से जाना जाता था, लेकिन ज़्यादा मात्रा में इसका इस्तेमाल करने से पौधे की पत्तियां गिरने लगी थीं और पूरी फसल तबाह हो जाती थी। जब अमेरिकी सेना को यह पता चला तो उन्होंने इसका इस्तेमाल वियतनाम युद्ध के दौरान किया। इससे वियतनाम में बड़े पैमाने पर तबाही मची थी। Number nine, guillotine. मित्रों, पेरिस के एक प्रोफेसर जोसेफ इग्नेस गिलोटीन के नेतृत्व में एक समूह ने 18वीं सदी में इस यंत्र का आविष्कार किया था। गिलोटीन का इस्तेमाल लोगों को मौत की सजा देने के लिए किया जाता था। इस यंत्र में दो खंभों के बीच एक धारदार ब्लेड लगी होती थी। सजा पाए इंसान को खंभों के बीच में खड़ा कर दिया जाता था और ब्लेड से उसके सिर को काट दिया जाता था। फ्रांस की क्रांति के दौरान इसका खौफ फैल गया था। फ्रांस में सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ चौरानवे को आतंक की अवधि कहा जाता है। उस दौरान करीब चालीस हजार लोगों को गिलोटीन से मौत की सजा दी गई थी। अल्जीरिया युद्ध के दौरान कैदियों को मौत की सजा देने के लिए भी इसका इस्तेमाल हुआ था। मित्रों, फ्रांस में 1977 तक सजा देने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता रहा, लेकिन 1981 में जब फ्रांस में मौत की सजा खत्म कर दी गई तो इसका इस्तेमाल बंद हो गया। आखिरी बार 10 सितंबर 1977 को गिलोटीन से मौत की सजा दी गई थी। तो मित्रों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आज की वीडियो आपके लिए पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना, comment करना और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ इस चैनल की बाकी वीडियोस को भी ज़रूर देखें। चलिए मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जय हिंद।